Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class seven geography chapter two, internal structure of earth. तो जैसा कि चैप्टर के नाम से आपको ये पता चल रहा होगा कि आज हम बात करेंगे अपने अर्थ के इंटरनल पार्ट्स के स्ट्रक्चर के बारे में। मीन्स कि हमारा अर्थ अंदर से किस तरीके का दिखता है, किस कैसा उसका स्ट्रक्चर है, किस कैसी उसकी बनावट है, वो किस चीज़ चीज़ से मिल के बना हुआ है। तो बेसिकली इस चैप्टर के अंदर हम उससे रिलेटेड टॉपिक्स के नोट्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला point our is internal structure of earth. हमारे अर्थ का, हमारी पृथ्वी का जो अंदर वाला स्ट्रक्चर होता है, अंदरी भाग जो होता है, उसके बारे में। तो पहला पॉइंट क्या कहता है, जैसा इस पॉइंट से बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूँगी कि जो अर्थ है हमारा, वो हमारा एक होमलैंड कहलाता है, ठीक है, जहाँ हम रहते हैं। और ये एक डायनेमिक प्लानट माना जाता है, हमेशा चलने वाला, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये प्लानट रुक जाता है, ये हमेशा मूव करता रहता है, गोल गोल अपनी जगह पर कॉन्स्टेंटली वो क्या करता है, घूमता रहता है, ठीक है। और उसके अंदर कई लेयर्स हैं, हमारे अर्थ के जो इंटीरियर पार्ट्स हैं उसमें कई सारे लेयर्स हैं, जिनके बारे में आप इस चैप्टर के नोट्स में डिटेल में जानोगे। तो वो कई लेयर्स से मिलकर के जो हमारा अर्थ बना है, वो हर लेयर क्या करता है, हमारे एटमॉस्फेयर को हार्मफुल चीज़ों से बचाता है और डैमेज होने से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, कहीं ना कहीं। तो वो सारे जो परत होती हैं, वो सारे जो इंटीरियर पार्ट में लेयर्स होते हैं, उनको हम परत के नाम से जानते हैं। जैसे कि आप प्याज के ऊपर की कोटिंग देख लो तो एक के ऊपर एक के ऊपर एक होता है, ताकि प्याज क्या रहे, प्रोटेक्ट रहे, ठीक है, वो सड़े ना, ख़राब ना हो। तो उसी तरीके से अर्थ भी होता है, उसको भी ऐसे कई सारे लेयर से ढका गया है ताकि हमारा जो अर्थ है वो भी ख़राब ना हो, ठीक है। तो आइए बात करते हैं हम अपने इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ के बारे में। तो पहला पॉइंट कहता है कि it is not possible to know about the earth interior by direct observation. ये पॉसिबल नहीं है कि हम जाने अपने अर्थ के अंदरी भाग को डायरेक्ट उसको ऑब्जर्व करके। देखिए, कहने का मतलब है कि कुछ चीज़ें आप ऑब्जर्व करते हो देख करके, ठीक है, जैसे कि आपके सामने आपकी बुक गिरी, तो ये क्या किया आपने, देखा है अपने आँखों से, पर क्या आप अर्थ के इंटीरियर भाग को देख सकते हो? क्या आप अर्थ को ऐसे काट करके उसके अंदर कौन सी लेयर है, क्या है, क्या आप जान सकते हो?
आप अपनी आंखों से तो नहीं देख सकते। तो वही ये कह रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है कि आप जानो कि हमारी जो अर्थ है, हमारी जो पृथ्वी है, उसके इंटीरियर में क्या चीज़ें हैं, आप उसको डायरेक्ट ऑब्जर्व नहीं कर सकते। Because of the huge size and changing nature of its interior composition. क्योंकि कारण एक ये भी है कि हम अर्थ को अपनी आंखों से उसके अंदर के भाग को नहीं देख सकते, वो ये कारण है कि क्योंकि वो साइज़ में बहुत बड़ा होता है। अर्थ जो है आपकी सोच से भी ज़्यादा बड़े हैं, ठीक है, इतनी बड़ी पृथ्वी है तो वो कितना बड़ा होगा आप सोच लीजिए। तो आप तो एक छोटे से भाग में रहते हो ना, भाग का भी एक छोटा भाग होगा उसमें आप रह रहे हो, और वो सोच लीजिए पूरी पूरी अर्थ इतनी बड़ी होगी तो आप कैसे उसके इंटीरियर पार्ट्स को देख सकते हो। और साथ ही साथ जो हमारे अर्थ के, जो हमारी पृथ्वी के अंदर का जो भाग है उसका जो कंपोजिशन है, इंटीरियर कंपोजिशन जो है वो चेंजिंग नेचर का होता है, ठीक है। ज़रा सी भी कोई चेंजेस आए, जैसे अब आप मौसम देख लो, अभी गर्मी है, पल भर में ठंडी हो जाती है, पल भर में बारिश हो जाती है, तो क्या है वो कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, कभी एक स्थिर मात्रा में कभी भी तापमान नहीं होता है, तो आप कैसे अर्थ के अंदर से देख सकते हो, ठीक है। देन सेकंड पॉइंट हमारा कहता है कि it is also impossible distance from the human to reach till centre of the earth. ये भी इम्पॉसिबल है, ये भी नामुमकिन है कि इंसान जो है वो डिस्टेंस तक पहुंच जाए अर्थ की सेंटर, जो हमारा बीच का भाग होता है, अर्थ का बीच का सेंटर का जो पार्ट है जिसको हम कोर के नाम से जानते हैं, वहाँ तक हमारा अर्थ पहुँच पाए, ये भी इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है। The earth radius sixty three, six thousand three hundred seventy kilometre, जो हमारी अर्थ की रेडियस है, ठीक है, हमारा अर्थ का जो रेडियस है वो पूरा कितना है, छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है। तो सोच लीजिए कि इतना रेडियस है और आप सेंटर तक पहुंच ही नहीं सकते, तो ये इम्पॉसिबल है कि इंसान उस डिस्टेंस को कवर करे और उस अर्थ के सेंटर तक पहुंच जाए, ठीक है। फिर आप इसलिए भी नहीं पहुंच सकते हो क्योंकि वहाँ का उस सेंट अर्थ के सेंटर का वो जो पार्ट है, वहाँ की जो टेम्परेचर है, वहाँ की जो हीट है, वो इंसान के लिए इतना सहनशील है ही नहीं, इंसान उसको सहन नहीं कर सकता। आप घर में हो फिर भी आपको गर्मी लगती है, तो आप सोचो कि अर्थ के सेंटर के पार्ट में जाओगे जहाँ पे आपको इतनी हीट का टेम्परेचर मिलेगा, तो क्या आप बर्दाश्त कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो तीसरा पॉइंट हमारा कहता है कि those mining and drilling operation we have been able to observe the earth interior directly only up to a depth of few kilometre. जो हम खुदाई करते हैं, जो हम ड्रिलिंग करते हैं, ठीक है, जो भी चीज़ें हम करके अपने मिनरल्स को निकालने के लिए जब हम अपनी ज़मीन के इंटीरियर पार्ट्स को खोज खोदते हैं, ड्रिल करते हैं या उसको माइन करते हैं, खदान वगैरह बनाते हैं, तो वो चीज़ पॉसिबल है, आप उस चीज़ को ऑब्जर्व करते हो अपने अर्थ के इंटीरियर में directly only up to a depth of few kilometre, कुछ किलोमीटर तक ही आप खोद सकते हो, उसके बाद आपकी भी पहुंच के बाहर होता है, ठीक है। माइनिंग भी जो होता है वो एक लिमिट तक आप खोद सकते हो। बहुत आपने देखी होगी जो सबसे बड़ी माइन थी, अम, दिखाया गया है एक मूवी के अंदर, ये पूरा दिखाया गया है के जी एफ चैप्टर वाले में देखिए आप, तो वहाँ पे जब माइनिंग की बात की गई है तो एक माइनिंग इतनी गहरी खोद दी गई थी कि वहाँ पे अंदर में हवा का टेम्परेचर बंद हो गया था, कई हज़ार कई सैकड़ों लोग मारे गए थे। तो ऐसा क्यों है? एक्सेस माइनिंग आप करोगे तो आप जिंदा नहीं रह पाओगे, बिकॉज वहाँ पे ना एयर की है और वहाँ पे टेम्परेचर जो है और ज़्यादा गिर जाएगा और ज़्यादा हीट हो जाएगी, तो पॉसिबिलिटी कुछ भी है, तो इतना ज़्यादा आप खोद भी नहीं सकते हो। तो कुछ किलोमीटर, फ्यू किलोमीटर्स आप डेप्थ तक जा सकते हो अर्थ के इंटीरियर, बस उतना ही आप ऑब्जर्व कर सकते हो। इसलिए यहाँ पे ये कह रहा है कि आप सेंटर तक नहीं पहुँच सकते क्योंकि वहाँ का एटमॉस्फेयर आपके बॉडी के, अम, बॉडी के लिमिट से ओवर क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। जितना आपका बॉडी सह सकता है, जितना बॉडी आपका, अ, टेम्परेचर को एब्जॉर्ब कर सकता है, उससे अबव हो जाएगा, तो आप उस जगह सर्वाइव कर ही नहीं पाओगे। तो यही बात है कि आप अर्थ के सेंटर तक पहुंच नहीं सकते, कुछ फ्यू किलोमीटर्स आप उसका डेप्थ खोद कर माइनिंग करके आप जो भी चीज़ें ऑब्जर्व करना चाहते हो अर्थ का, वो आप कर लेते हो। Through some direct and indirect sources, the scientists have a fair idea about how the interior look like. देखिए, कुछ डायरेक्ट और कुछ इनडायरेक्ट, ये दोनों सोर्सेज, जो भी संसाधन था, जो भी तरीका था, वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो सोर्सेज थे उनका यूज़ करके कुछ साइंटिस्ट ने कुछ एक, अ, फेयर आइडियाज़ बनाए, ठीक है। मीन्स एक मतलब, अ, एक चीज़ आपको मतलब एक्सप्लेन कर दी कि कैसे हमारा अर्थ का जो इंटीरियर भाग होगा वो दिखता होगा, ठीक है। वो एग्जैक्टली क्या है ये चीज़ें नहीं बताई उन्होंने, एक मतलब ऊपरी तरीके से बता दिया इन सारी चीज़ों को, थोड़ा बहुत देख के ऑब्जर्व करके ओवरऑल एक आपको आइडिया दे दिया कि इस तरीके से कुछ हमारा अर्थ का जो अंदरी भाग है वो दिखता होगा, ठीक है। क्योंकि ऐसा पॉसिबल तो है नहीं कि साइंटिस्ट जाके अंदर खोद के पूरा देखे कि भाग कैसा दिख रहा है हमारे अर्थ का इंटीरियर भाग। तो उन्होंने बस जस्ट एक फेयर आइडिया के थ्रू आपको ऐसा समझाने के लिए उन्होंने एक बता दिया है। Then next point is source of interior of the earth. क्या सोर्सेज हैं, ठीक है, क्या जरिया है हमारे अर्थ के इंटीरियर का। तो पहला सोर्स की बात करें तो डायरेक्ट सोर्स आता है, देन सेकंड आता है हमारा इनडायरेक्ट सोर्स, ठीक है। तो डायरेक्ट सोर्स क्या होता है, डायरेक्ट जरिया क्या है, rock from the mining areas.
वो पत्थर जहाँ पे आप माइनिंग करते हो, जहाँ आप खदान खोदते हो जिस एरिया में, वहाँ के जो पत्थर होते हैं वो आपका क्या है, डायरेक्ट सोर्स है जो हमें इंटीरियर ऑफ द अर्थ, हमारी अर्थ के इंटीरियर भाग से मिलता है। दूसरा होता है वॉल्केनिक इरप्शन, मीन्स कि जब हमारा वॉल्केनो फटता है, जब हमारा ज्वालामुखी फटता है, तो उसके बाद जो चीज़ें हमें मिलती है वो होता है एक डायरेक्ट सोर्स, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि आपको डायरेक्टली कोई चीज़ें मिल रही है, आपको इनडायरेक्ट तरीके से नहीं मिल रही, आपको क्या मिल रहा है, डायरेक्ट ये चीज़ें मिल रही हैं हमारे अर्थ के इंटीरियर भाग से। तो ये हमारा डायरेक्ट सोर्स के अंदर आता है कि आप जब खुदाई करते हो तो आपको जो भी रॉक्स मिलते हैं, पत्थर मिलते हैं, वो हमारा हो गया डायरेक्ट सोर्स। दूसरा, जब वॉल्केनो फटता है तो अर्थ के अंदर जो भी पार्ट्स होते हैं, जो भी चीज़ें होती हैं, वो बाहर आ जाती हैं वॉल्केनो के साथ, तो वो भी हमारा एक तरह से डायरेक्ट सोर्स कहलाता है। देन सेकेंड बात करते हैं हम इनडायरेक्ट सोर्स, ठीक है। इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट तरीके से जो चीज़ें हैं, जो जरिया है, वो उसके बारे में बात करते हैं। तो ये क्या है, rate of change of temperature and pressure from the surface toward the interior. जिस रेट से, ठीक है, जिस दर से हमारा तापमान जो होता है, जो टेम्परेचर होता है, वो चेंज होता है, और जो प्रेशर होती है जो हमारे सरफेस से टूवर्ड्स हमारे इंटीरियर भाग, मतलब कि हमारे पृथ्वी के सतह से नीचे की ओर इंटीरियर पार्ट की तरफ जो फोर्स, जो प्रेशर, दबाव लगता है, ठीक है, उसमें जो चेंजेस होता है, उसकी वजह से जो चीज़ें मिलती हैं वो हमारा इनडायरेक्ट सोर्स कहलाता है, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट कहता है मैग्नेटिक सोर्स, जो चीज़ें हमारे मैग्नेट के थ्रू मिलती है वो मैग्नेटिक सोर्स। एंड देन आता है सेस्मिक वेव्स, ठीक है। सेस्मिक वेव्स की बात करें तो, तो हम अगर सेस्मिक वेव्स की बात करें तो सेस्मिक वेव हमारा एक तरह से जो भूकंप से निकलने वाली जो तरंगे होती हैं उनको कहा जाता है। मीन्स कि भूकंप की जो ऊर्जा होती है, जिस पावर से वो भूकंप आता है, उससे जो वेव्स निकलते हैं जो हमारे अर्थ के पूरे जगह पे फैलती हैं, वो हमारा इनडायरेक्ट सोर्स कहलाता है, ठीक है। देन आता है बात नेक्स्ट पॉइंट हमारा structure of the earth interior. हमारे अर्थ का किस तरीके का, अ, अंदर के भाग का कैसा स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात करते हैं। तो पहला आता है हमारा क्रस्ट, ठीक है। क्रस्ट की बात करें तो पहला पार्ट है हमारा क्रस्ट, जिसको हम परत कहते हैं, मीन्स कि भूपट्टी जिसको कहते हैं, ठीक है, जो ऊपरी भाग होता है हमारी अर्थ का। फिर आता है हमारा मेंटल, मीन्स आवरण जिसको हम कहते हैं, ठीक है। एक मतलब ये भी पर्दा ही होता है, ये भी एक पर्दे का ही काम करता है, पर इसको हम आवरण कहते हैं। देन आता है कोर, ठीक है, जो हमारा सेंटर का पार्ट होता है वो हमारा कोर कहलाता है, मीन्स केंद्रित भाग जिसको हम कहते हैं वो। तो मतलब अर्थ को बेसिकली क्या कर दिया गया है, इन तीन लेयर में, क्रस्ट, मेंटल, कोर, इन तीन लेयर में क्या कर दिया गया है, डिवाइड कर दिया गया है।
तो जैसा कि आप इस स्ट्रक्चर में देख रहे हो, इस इस स्ट्रक्चर के अंदर आपको दिखने को मिलेगा कि क्रस्ट, क्रस्ट में क्या पाया जाता है, S I A L, साइल लिखा हुआ है, मीन्स कि सिलिका और एल्युमिनिया। साइल क्या रिप्रेजेंट करता है, सिलिका एंड एल्युमिनिया। तो ये हमारा जो सिलिका, जो हमारा सिलिका होता है और जो एल्युमिनिया होता है वो हमको क्रस्ट से मिलता है, ठीक है। देन उसके बाद जब हम इंटीरियर में और जाते हैं तो फिर सबसे पहले आता है हमारा क्या, अपर मेंटल। फिर हमारा किसका बात आता है, अपर मेंटल, और फिर आता है हमारा लोअर मेंटल। मीन्स दो आवरण हो गए, जो ऊपरी आवरण हो गए और जो नीचे वाले आवरण हो गए। इनके बीच में हमें मिलता है सीमा, S I M A, means हमारा क्या होता है इसका, एस आई हमारा रिप्रेजेंट करता है सिलिका को, ठीक है, किसको रिप्रेजेंट करता है, सिलिका को, और एम ए हमारा करता है मैग्नीशियम को, ठीक है। तो मतलब हमारा जो ये, अ, एस I M A है वो सिलिका और मैग्नीशियम है, और जो ऊपर था हमारा एस I A L वो क्या था, सिलिका और एल्युमिनियम था, ठीक है। देन आता है बात आउटर कोर की। फिर, अ, अंदरी भाग हमारा क्या आता है, आउटर कोर, ठीक है। आउटर कोर क्या हो गया हमारा, आउटर कोर हो गया हमारा जो केंद्रित भाग का ऊपरी परत होता है, ठीक है, बाहरी गुद्दा जिसको कहते हैं, बाहरी परत जिसको कहते हैं केंद्रित भाग का, वो हमारा आउटर कोर कहलाता है। एंड देन आता है हमारा इनर कोर, मीन्स कि मेन जो हमारा केंद्रित भाग होता है वो, ठीक है। तो इस तरह से बात कर लें तो हमारा ये पूरा पार्ट है जहाँ पे हमारा क्रस्ट की बात कर रहा है, अपर मेंटल की बात कर रहा है, लोअर मेंटल की बात कर रहा है, आउटर कोर और इनर कोर। और आउटर और इनर कोर के बीच में हमें क्या मिलता है, निकल, एन आई रिप्रेजेंट करता है हमारा निकल, और एफ ई रिप्रेजेंट करता है फेरस मीन्स आयरन। तो आउटर कोर और इनर कोर के बीच में हमको क्या मिल जाता है, नाइ हमारा निकल और फेरस मिल जाता है, ठीक है। फिर देखा जाए तो यहाँ क्रस्ट साइल के पास बोला है कॉन्ट्रैक्ट डिसकंटिन्यू, यहाँ पे क्या हो जाता है, डिसकंटिन्यू हो जाता है। लिथोस्फीयर मीन्स स्थल मंडल कहाँ एग्जिस्ट करता है हमारा, हमारे क्रस्ट साइल के बीच में हमारा क्रस्ट जो लिथोस्फीयर है वो एग्जिस्ट करता है। फिर आता है एथनोस्फीयर जो हमारे क्रस्ट साइल और अपर मेंटल के बीच में होता है, ठीक है, यहाँ पे जो होता है वो डिसकंटिन्यू हो जाता है। फिर आता है हमारा मिसोस्फीयर, और मिसोस्फीयर अपर मेंटल और लोअर मेंटल के पास होता है, और ये हमारा रिपीटेड डिसकंटिन्यूटी यहाँ पे रिपीट करता है। देन आता है हमारा बैरिस्फीयर, ठीक है, फिर बैरिस्फीयर आता है, ये हमें कहाँ मिलता है, आउटर कोर और इनर कोर के बीच में, ठीक है।
तो हमारा ये स्ट्रक्चर हमको बता रहा है कि किस जगह पे कौन सा क्रस्ट है, किस तरीके से हमारा स्ट्रक्चर है अर्थ का इंटीरियर पार्ट, और कहाँ कहाँ पे हमारा लिथोस्फीयर, एथनोस्फीयर, मेसोस्फीयर और बायोस्फीयर एग्जिस्ट करता है। फिर बात करते हैं सबसे पहले हमारे अर्थ के इंटीरियर पार्ट की, वो है हमारा क्रस्ट। ठीक है, तो क्रस्ट की बात करते हैं तो हम सबसे पहले कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? हमारे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की बात करेंगे। It is a outermost solid part of the earth, normally about 8 kilometre thick. ये जो हमारा होता है अर्थ की सबसे आउटर मोस्ट सॉलिड मीन्स कठोर पार्ट होता है हमारी अर्थ का, ऊपरी परत जिसको कहते हैं। ये नॉर्मली कितने 8 किलोमीटर थिक होता है। ठीक है, ये आठ मतलब 8 किलोमीटर तक की क्या होता है, काफ़ी मोटा होता है, थिक होता है। And then it is brittle in nature, और ये क्या होता है हमारा, ब्रिटल होता है नेचर, मतलब कि ये हमारा काफ़ी नाजुक होता है अपने नेचर में। ये जो हमारा पार्ट होता है क्रस्ट का, ये नेचर में काफ़ी ज़्यादा नाजुक होता है। Nearly 1% of the earth volume and 0.5 of earth mass, लगभग 1% हमारी अर्थ का वॉल्यूम और 0.5 हमारी अर्थ का mass are made up of the crust. ये किससे मिलके बने होते हैं? हमारे क्रस्ट से मिलके बने होते हैं। फिर कहता है कि the thickness of the crust under the ocean crust, जो हमारी क्रस्ट के अंदर जो हमारा ओशनिक क्रस्ट होता है, ठीक है, मीन्स कि हमारी ओशन से रिलेटेड जो क्रस्ट होता है उसकी जो थिकनेस होती है is thinner about 5 kilometre, वो 5 किलोमीटर के आसपास थिन होती है, पतली होती है as compare to continental crust, और एज कंपेयर हमारे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के अबाउट 40 किलोमीटर, जो करीब 40 किलोमीटर। कहने का मतलब ये है कि जो जैसे अर्थ का आधा हिस्सा जो है वो पानी से घिरा हुआ है और आधा हिस्सा क्या है हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, मीन्स वहाँ पे हमारे, अ, महाद्वीप ये सब चीज़ें हैं। ठीक है, तो ये बता रहा है कि उस पर्टिकुलर जो ओशनिक क्रस्ट होता है वो पतला होता है 5 किलोमीटर आसपास, और जो हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होता है वो करीब 40 किलोमीटर तक उससे ज़्यादा मोटा होता है। ठीक है, किससे? हमारे ओशनिक क्रस्ट से ज़्यादा। ठीक है, the crust is made up of different types of rock, igneous, metamorphic and sedimentary rock. जो भी क्रस्ट होता है, जो भी परत होता है, वो हमारे अलग-अलग तरीके के रॉक से मिलकर के बना होता है। पहला होता है हमारा इग्नस रॉक, मीन्स अग्निमय रॉक, ठीक है, अग्निमय पत्थर। मेटामॉर्फिक होता है हमारा अवसादी चट्टान जिसको कहते हैं। देन आता है सेडिमेंट्री रॉक, मीन्स हमारा जो भी रूपांतरित चट्टानें होती हैं वो, ठीक है। तो ये इन तीन तरीके के रॉक्स मिलके बने होते हैं हमारे किनसे, क्रस्ट से।
और इन तीनों पत्थरों से जुड़ करके हमारा क्या बन जाता है, क्रस्ट बन जाता है। The lithosphere is broken up into tectonic plates. जो हमारा लिथोस्फीयर है, मीन्स हमारी जो स्थल मंडल है, वो टूट जाती है किससे, हमारे टेक्टोनिक प्लेट से। किससे टूटती है, हमारे टेक्टोनिक प्लेट से। अब ये टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होता है, ये हमारा जनरली एक्सेप्टेड है जिस साइंटिफिक थ्योरी के हिसाब से, जिसको हम कंसीडर करते हैं अपने अर्थ की स्थल मंडल को, लिथोस्फीयर को, ताकि वो शामिल करे हमारे number of large tectonic plates को, मीन्स कि लार्ज नंबर में जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं उनको शामिल करता है, जो कि धीरे धीरे मूव करता है। करीब 3.4 बिलियन ईयर अगो इसको लगता है थोड़ा थोड़ा मूव करने में, ठीक है। देन बात करते हैं कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की। तो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट क्या होता है, ये लेस डेंस होता है। ये क्या होता है, काफ़ी कम डेंस होता है और more felsic rock such as granite ocean. ये और ज़्यादा क्या होता है हमारा, जो हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होता है, ठीक है, कॉन्टिनेंट से रिलेटेड जो भी क्रस्ट होते हैं वो काफ़ी डेंस होते हैं, काफ़ी ज़्यादा गहरे और घने टाइप के होते हैं और ये बहुत ज़्यादा फेल्सिक होता है। मीन्स कि ये जो भी आ, हमारा क्रस्ट होता है वो लाइट कलर मिनरल से मिलकर के बना हुआ होता है और साथ साथ जैसे ग्रेनाइट हो गया, ओशनिक हो गए, ये सब क्या है, हल्के कलर के होते हैं और काफ़ी ज़्यादा होते हैं, डेंस होते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट भी कम डेंस होता है, लेस डेंस होता है, कम घना होता है और ज़्यादा ज़्यादा लाइट कलर मीन्स होता है, मोर फेल्सिक होता है, मोर फेल्सिक रॉक्स होते हैं, जैसे कि ग्रेनाइट वगैरह आप देख लो, बहुत ज़्यादा डेंस नहीं होते, बहुत ज़्यादा मोटे नहीं होते, पर इनका कलर जो होता है बहुत लाइट होता है, ग्रेनाइट और ओशन ओशनिक जो होते हैं वो सारी चीज़ें। फिर बात करते हैं क्रस्ट की। क्रस्ट इज़ मोर डेंस, और जो हमारा क्रस्ट होता है वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा डेंसर होता है, बहुत ज़्यादा गहरा घना हुआ होता है और मैफिक रॉक होता है, ठीक है। जैसे हमारा बेसाल्ट देख लीजिए, जो हमारा बेसाल्ट होता है वो भी बहुत ज़्यादा डेंसर होता है और मैफिक रॉक होता है। जैसे कि मैफिक रॉक मीन्स एक मिनरल होता है या रॉक कह लीजिए, जो कि सिलिकेट मिनरल से मिलकर बना होता है और इग्नस रॉक से, ठीक है। और ये इसके अंदर मैग्नीशियम आयरन पाया जाता है, डार्क कलर में होता है और ये रॉक फॉर्मिंग होता है, ठीक है। और ये ज़्यादातर ये बेसल्ट में, डायबास में और गैब्रो, ये तीनों पत्थरों में पाया जाता है मैफिक रॉक, ठीक है।
फिर बात करते हैं the temperature of the crust increases with depth because of the geothermal energy. अब ये जो हमारा बात कर रहा है कि जो हमारी क्रस्ट है, ठीक है, उसका जो तापमान होता है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। वो बढ़ जाता है जब हम गहराई में जाते हैं, डेप्थ में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे जियोथर्मल एनर्जी होती है, मीन्स कि भूतापीय ऊर्जा। हमारी जो पृथ्वी है, जो भू है, उसका जो तप, उनकी, उसकी जो तपन होती है, उसका जो ऊर्जा होता है, उसकी जो तेज होती है, वो इतनी ज़्यादा होती है कि इसकी वजह से जो हमारी क्रस्ट का जो टेम्परेचर होता है, जो तापमान हो जाता है, वो बढ़ जाता है। जैसे जैसे हम गहराई में जाते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे मैंने आपको बताया ना, कोर का जो केंद्रित भाग होता है, जो क्रस्ट का, हमारे अर्थ का जो क्रस्ट भाग होता है, वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे तापमान जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, गर्मी जो है वहाँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस डायग्राम के अंदर अगर आप देखो तो मेंटल रॉक 3.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब इतना बता रहा है कि मेंटल रॉक जो है हमारा वो कितना है, 3.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब दिखा रहा है। ओशनिक क्रस्ट जो है हमारा यहाँ दिखा रहा है कि 3.0 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है और ये लगभग 5 किलोमीटर है। और इधर हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट देख लीजिए तो ये 40 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है, लगभग यहाँ से 70 किलोमीटर। बीच में हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट दिखा रहा है जिसमें 2.7 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब दिखा रहा है। तो ये दिखा रहा है कि हमारा कैसे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट ओशनिक क्रस्ट के कंपैरिजन कितना ज़्यादा मोटा है और जो हमारा ओशनिक क्रस्ट है वो कितना किलोमीटर कितना कम है, ठीक है। फिर कहता है कि crust is the coolest layer because it is expose to the atmosphere. Crust को जो ऊपरी परत होती है वो सबसे ज़्यादा कूलेस्ट मीन्स सबसे ज़्यादा ठंडा लेयर इसलिए माना जाता है क्योंकि ये एक्सपोज होता है, ये बाहरी तरफ होता है और, और एटमॉस्फेयर की तरफ होता है, हमारे वातावरण की तरफ होता है, ठीक है। तो इसलिए ये सबसे ज़्यादा कूलेस्ट लेयर माना जाता है। फिर बात करते हैं हम मेंटल की, मीन्स कि हमारे जो भी आवरण हैं उनके बारे में, परत जो है हमारे पर्दे जो हैं। तो पहला पॉइंट कहता है कि earth mantle is a layer of silicate rock between the crust and the outer core. जो हमारा अर्थ का मेंटल है, मीन्स अर्थ की जो हमारी परतें हैं, पर्दा है, वो लेयर है किसका, सिलिकेट रॉक का, ठीक है, जो कि क्रस्ट के बीच में और आउटर कोर के बीच में है। जैसा कि यहाँ डायग्राम में आप लोगों ने देखा कि कैसे आउटर कोर और हमारे मेंटल के बीच का जो लेयर होता है वो ही हमारा क्या कहलाता है, सिलिकेट रॉक वहाँ पे होते हैं, उनके बीच में हमारे क्रस्ट और आउटर कोर के। फिर आता है हमारा सेकंड पॉइंट, कहता है कि it is a mass of 4.01 into ten point ten के पावर ट्वेंटी फोर के जी। मतलब कि इसका जो मास होता है वो टोटल कितना होता है, ये आपको ध्यान रखना होगा कि इसका मास होता है 4.01 और 10 की पावर ट्वेंटी फोर के जी। एग्जाम्पल 67% इसका जो होता है मास होता है हमारी पूरे अर्थ का, ठीक है। नियरली 84% ऑफ द अर्थ वॉल्यूम, करीब 84% हमारी अर्थ का वॉल्यूम और 67% हमारी अर्थ का मास, ये पूरा ऑक्यूपाइड किया गया है, पूरा घेरा हुआ है हमारी पृथ्वी को। अर्थ का जो वॉल्यूम है वो 84% और हमारा जो अर्थ का मास है वो 67% पूरा उसको ऑक्यूपाइड कर लिया है, घेर लिया है। It has a thickness of 2900 kilometre. इसकी जो थिकनेस है, इसकी जो मोटाई है वो कितनी है, 2900 किलोमीटर के आसपास है। It is pro predominantly solid set but geological time it's behave as a viscous fluid. तो ये कह रहा है कि जो प्रीडोमिनेंटली है मीन्स मुख्य रूप से ये क्या है, सॉलिड है, ठोस है, ठीक है। इट इज़ प्रीडोमिनेंटली सॉलिड, ये मुख्य रूप से ठोस होता है, बट इसका जो जियोलॉजिकल टाइम होता है मीन्स जो भूवैज्ञानिक समय है वो बिहेव करता है एक विशियस फ्लूइड की तरह, मीन्स एक चिपचिपा जो, अम, द्रव होता है, फ्लूइड होता है, वो इसकी तरह से बिहेव करता है, ठीक है, जो जिसको हम श्यान तरल भी कहते हैं, ठीक है। वो तरल जिसकी जो, अ, श्यानता होती है वो इतनी अद-, अधिक होती है कि जो उसका बल होता है, कुल बल जो होता है वो काफ़ी मतलब गहरा होता है, ठीक है। The diversity of the layer is higher than the crust varies from 3.3 minus 5.4 gram centimetre cube. जो इसकी डाइवर्सिटी होती है, इस लेयर की जो डाइवर्सिटी होती है वो इतनी ज़्यादा होती है, वो हायर देन द क्रस्ट होती है, मीन्स क्रस्ट से बहुत ज़्यादा होती है, और ये वेरी करता है 3.3 से 5.4 के बीच में। फिर पॉइंट कहता है कि जो हमारा अपर मोस्ट सॉलिड पार्ट है मेंटल का, जो मेंटल का सबसे ऊपरी भाग है, जो ठोस भाग है, एंड एंटायर क्रस्ट, और जो पूरा क्रस्ट है वो कॉन्स्टिट्यूट करता है हमारे लिथोस्फीयर मीन्स स्थल मंडल में, ठीक है। जो हमारा मेंटल का ऊपरी परत से लेकर के पूरे क्रस्ट जो है वो लिथोस्फीयर के अंदर आता है। द एस्थेनोस्फीयर, जो हमारा एस्थेनोस्फीयर है इन बिटवीन 80 टू 200 किलोमीटर, ये कहाँ लाई करता है, 80 से 200 किलोमीटर के बीच में। अब ये एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, ये एक मैकेनिकली वीक और डक्टाइल रीजन है जो हमारी अपर मेंटल अर्थ के अपर मेंटल मीन्स की ऊपरी भाग पे रहता है, ठीक है।
और ये mechanic it is a highly viscous, ये भी हाईली विशियस होता है, साथ साथ मैकेनिकली वीक, और ये काफ़ी मैकेनिकली कमज़ोर होता है। एंड डक्टाइल डिफॉर्मिंग रीजन, और ये डक्टाइल डिफॉर्मिंग रीजन होता है, डिफॉर्म होता है रीजन होता है जो कि अपर मेंटल, ऊपरी जो हमारी परत होती है मेंटल की, उस पर होता है, which lies just below the lithosphere, जो कि हमारे लिथोस्फीयर के जस्ट नीचे ही होता है। देन कहता है कि the asthenosphere is the main source of magma. ये हमारा मतलब जो लावा हमारे वॉल्केनो में बनता है उसका सबसे बड़ा सोर्स हमारा एथनॉस्फेयर है। And it is the layer over which the continental plate move, और ये ही वो लेयर है जहाँ पे हमारा जो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स होता है, महाद्वीप का जो परत होता है, प्लेट होता है, वो क्या करता है, टेक्टोनिक प्लेट जिसको हम कहते हैं, वो मूव करता है। जैसा कि आप इस एग्जाम्पल में देखो, इस डायग्राम में देखो, तो ये क्या है हमारा, ये ओशनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस है, ठीक है। और ये हमारा एथनॉस्फेयर है, ये हमारा लिथोस्थल मंडल है, ये हमारा ओशनिक क्रस्ट है, ठीक है, ये हमारी ट्रेंच है। फिर यहाँ हमारे सारे वॉल्केनोज हैं, जितने भी लाइंस हैं, ठीक है, और ये लावा वगैरह है यहाँ पे। फिर ये हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट माना जाता है और ये हमारा लिथोस्फीयर का लेयर है, ठीक है। अब एथनॉस्फेयर जो है यही हमारा विशियस फ्लूइड का एक मतलब ये एक विशियस फ्लूइड की तरह होता है और इसी की वजह से जो है हमारा ये मैग्मा तैयार होता है और वो फटता है, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम अपने नेक्स्ट पार्ट कोर को डिस्कस करेंगे। Thank you so much. अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी इशू होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।